मुलेठी के बारे में आपने बहुत सारा सुना होगा, लेकिन मुलेठी इतना फ़ायदेमंद होता है ये आप आज इस वीडियो में जान सकते हैं। मुलेठी कई सारी बीमारियों का इलाज है। मुलेठी का कई सारी दवाओं को बनाने में उपयोग होता है, जैसे कि गैस्ट्रिक अल्सर की जितनी भी दवाइयाँ होती हैं उसमें मुलेठी का उपयोग किया जाता है। मुलेठी बहुत ही पॉपुलर है। मुलेठी चीनी से 30 से ज़्यादा गुना मीठा होता है, यानी कि अगर आप एक तरफ चीनी रखें, एक तरफ मुलेठी रखें, तो ये चीनी से लगभग लगभग 30 से 40 गुना ज़्यादा मीठा होता है। इसके अंदर सुक्रोज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो फ्रेंड्स, आइए हम जानते हैं मुलेठी के क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं और मुलेठी आपके शरीर के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मुलेठी एक आयुर्वेदिक पौधा होता है और इसके कई सारे हेल्थ पर बहुत अच्छे प्रभाव पड़ते हैं। मुलेठी खाने से आपके गले की समस्याएं जो होती हैं बहुत ही आसानी से ठीक हो जाती हैं। जिनके गले में बार-बार इरिटेशन होता है, जो जिनका गला ड्राई रहता है या उनको बहुत ज़्यादा खराश रहती है, गले में थोड़ा बहुत इन्फेक्शन बलगम बनता रहता है, तो मुलेठी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसे आप डायरेक्ट चबा सकते हैं, इसे आप गर्म पानी में गुनगुना करके भी इसका पानी ले सकते हैं, इवन इसे आप चाय में भी डाल सकते हैं। आगे हम समझेंगे कितना ग्राम मुलेठी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है होगा और आपको नुकसान नहीं करेगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर सुक्रोज की बात करें तो ये 16 से 20% इसके अंदर सुक्रोज की मात्रा होती है जो इसकी मिठास को बढ़ा देता है। साथ ही साथ दोस्तों, ये अगर स्वेलिंग किसी को हो जाए तो स्वेलिंग में भी बहुत अच्छा उपयोग होता है, स्वेलिंग को कम करता है। विमेंस की बात करें तो फीमेल फर्टिलिटी को इम्प्रूव करता है, बहुत हेल्दी होता है, बहुत हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ ये लिवर की प्रॉब्लम्स को भी ठीक करने में मदद करता है। तो अगर किसी को लिवर की प्रॉब्लम्स है, लिवर में सूजन रहती है, लिवर कमज़ोर है, लिवर वीक है, लिवर में इन्फेक्शन रहता है, तो ये लिवर के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ मीन्स फर्टिलिटी जो होती है उसको भी इम्प्रूव करता है और उसकी मदद से कई सारी फीमेल्स को, कई सारी महिला माता बहनों को बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, ये फैटी लिवर को कम करता है। अगर किसी को फैटी लिवर है तब भी उसे कम करता है। फेफड़ों से संबंधित जो छोटे-छोटे इन्फेक्शंस होते हैं उसमें भी बहुत अच्छा उपयोगी होता है। ट्यूबरक्लोसिस की जिनको प्रॉब्लम होती है उसमें भी ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। जिनको ट्यूबरक्लोसिस की प्रॉब्लम है, टीबी की बीमारी होती है, उनके लिए बहुत अच्छा होता है। जिनको एसिडिटी होती है, एसिडिटी को कम करता है। एसिडिटी को, कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा एसिडिटी होती है, तो एसिडिटी को भी कम करता है। तो यहाँ पर एसिडिटी या गैस्ट्रिक अल्सर, जिनको गैस्ट्रिक अल्सर होते हैं उसमें भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। स्किन की बात करें तो स्किन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, क्योंकि इसे यूज करने से, जैसे दूध में मिलाकर के इसे लगाया जाए या फिर नारियल के तेल में लगाकर इसे लगाया जाए तो आपकी स्किन जो होते स्मूथ होते स्मूथ होते साथ ही साथ उस पर ग्लो आता है। तो स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। अगर बात करें कि इसे कितना खाना चाहिए, यानी कि अगर आप डेली के बेसिस पर लें तो कितना ले सकते हैं।
आठ से बारह ग्राम डेली आप इसे ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई समस्या है, अगर आप इसके लेने से आपकी कोई समस्या पैदा होती है, स्टार्ट हो जाती है, आपकी कोई समस्या बढ़ जाती है, तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। अपने आसपास के आयुर्वेदिक डॉक्टर से या होम्योपैथिक डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर करें कि सर हम मुलेठी खाने से हमें ये प्रॉब्लम हो रही है, तो हम कब तक लें और कब तक नहीं लें, कितनी लें और डेली हम ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं, ये जानकारी अपने पास के डॉक्टर से ज़रूर करें। अगर बेसिकली बात करें तो ये आठ से बारह ग्राम आप घर पर रोज़ाना ले सकते हैं। इसकी चाय बना सकते हैं, इसका आप काढ़ा बना सकते हैं, पानी में उबाल कर ले सकते हैं, पानी में भिगो कर ले सकते हैं, इसका पानी डायरेक्टली ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियोस अपलोडेड हैं, फेफड़ों से संबंधित, कौन सा जूस पीने से, खान पान से संबंधित कई सारे वीडियोस अपलोड हैं, कॉन्स्टिपेशन से संबंधित, पाइल्स के रोग, बहुत सारे बीमारियों से संबंधित वीडियोज़ अपलोड हैं। और आप सभी अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक पेज पर ज़रूर विजिट करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैंने देखा है केवल नाइन परसेंट ऐसे लोग हैं जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके देखते हैं, बाकी के नाइन्टी टू परसेंट चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं। यानी कि चैनल अच्छा लगता है, वीडियोज़ अच्छे लगते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है। देखिए, इसके कोई पैसे नहीं लगते हैं, इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, सभी का फ़ायदा करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।